दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार Career Update By Engineer में। मैं हूं Ranjan राज। उम्मीद करता हूं आपसे बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और बेहतरीन तरीके से आप लोग अपनी तैयारी में जुटे होंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए अपडेट में। जैसा कि मैंने आपको अभी 10 दिन पहले लगभग बताया था कि भाई आईटीबीपी में driver की वैकेंसी आने वाली है और जिसका फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा 27 जून को। तो कल इसका फुल नोटिफिकेशन आ गया था, कल मैं वीडियो नहीं बना पाया था, तो आज मैं वीडियो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। फुल नोटिफिकेशन पहले के शॉर्ट नोटिस आया था जिसमें आपको जानकारी दी गई थी भैया चार सौ अट्ठावन पोस्ट पर वैकेंसी निकल के आई हुई है। लेकिन अब इसका फुल नोटिफिकेशन क्या है, एज क्राइटेरिया क्या है, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है, ठीक है, फॉर्म भरने की लास्ट डेट वगैरह क्या है, सिलेबस विलेबस, हालांकि सब कुछ मैंने पहले ही बता दिया था, लेकिन अब इन्होंने ऑफिशियली जो है अपना जारी कर दिया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहने वाला है, किस किस फेज से आपको गुजरना होगा, सारा कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों driver वालों के लिए वैकेंसी अगर आप भाई 2023 में कहीं सिलेक्शन नहीं ले पाए ना तो फिर आगे कभी नहीं ले पाओगे, ये बात आप समझ लो। डीपी driver की वैकेंसी आई, फेज इलेवन की वैकेंसी आई, एसएसबी, सीआईएसएफ, पता नहीं मतलब कितनी वैकेंसी आ गई भाई driver एग्जाम के लिए, इतनी वैकेंसी कभी भी देखने को नहीं मिली किसी भी ईयर में, ठीक है। और उसके बाद अभी आईटीबीपी की वैकेंसी आ गई है, तो जो भी बच्चे एलिजिबल होंगे फॉर्म जरूर भरना भाई, ठीक है। चलिए चलते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ हम लोग। देखिए ये है इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ये है भाई इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। और इन्होंने कहा है कि इसमें जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन आप आ, कर सकते हो। एप्लीकेशन कब से कब तक होगा भाई, तो आप यहाँ पे देख सो, देख सकते हो जो एप्लीकेशन होगा आपका ये होगा 27 जून से लेकर 27 जून से लेकर भैया 26 जुलाई तक, 27 जून से लेकर 26 जुलाई तक आप यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। बात करें वैकेंसीज की तो टोटल चार सौ अट्ठावन पोस्ट है। अनरिजर्व की आप देख सकते हो एक सौ पंचानवे, एससी की चौहत्तर, एसटी की सैंतीस, ओबीसी की एक सौ दस और ईडब्ल्यूएस की बयालीस। दस परसेंट सीटें जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए यहाँ पर रिजर्व रहने वाली है, ठीक है। चलिए अगर आगे बढ़ा जाए, आगे अगर बढ़ा जाए तो यहाँ पे ये official website है W W W dot recruitment dot I T B P police dot in, इस पर जाकर आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस वेबसाइट का, तो वहां से आप फिल कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि जो पे लेवल आपका रहेगा लेवल थ्री का यहाँ पर रहेगा इक्कीस हजार सात सौ से उनहत्तर हजार सौ। शुरुआती रेंज में आपकी जो T A D H R A वगैरह लेके ये सारा कुछ अदर अलाउंसेज लेके आपकी पैंतीस से चालीस हजार के आसपास आपकी सैलरी यहाँ पर बन जाएगी, तो उसके लिए घबराने की आवश्यकता नहीं है। अब सबसे जो मेन क्राइटेरिया है वो है एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी यानी कि एज लिमिट आपकी इक्कीस से लेकर सत्ताईस साल होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए भाई? इक्कीस से सत्ताईस। अगर आप ओबीसी हैं तो इक्कीस से तीस भी हैं तो भी फॉर्म भर सकते हैं, और एससी एसटी हैं तो इक्कीस से बत्तीस हैं तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सबसे अच्छी अच्छी बात क्या है कि मैट्रिकुलेशन टेंथ पास, साथ ही साथ must possess valid heavy vehicle driving licence. यानी कि इन्होंने कोई ये नहीं कहा जितने भी देखिए प्रीवियस में दिल्ली पुलिस driver को छोड़कर जो भी वैकेंसी आई उन सभी में एक्सपीरियंस आपसे मांगे गए कि दो साल तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लेकिन अब इस वैकेंसी की खास बात क्या कि इन्होंने कहा भैया बस आपके पास हैवी व्हीकल ड्राइविंग का जो लाइसेंस है वो आपके पास होना चाहिए। किसी भी एक्सपीरियंस को इन्होंने नहीं लिखा है भाई आपको एक साल का अनुभव होना चाहिए, क्योंकि अनुभव मांगते हैं एक साल दो साल का, फिर आपको अनुभव प्रमाण पत्र देना होता है। और उसमें बहुत से लोग ऐसे रहते हैं भाई जो ऐसे नॉर्मल गाड़ी चला रहे होते हैं, उनके पास मतलब उस तरीके का लिखित अनुभव नहीं होता है। अनुभव तो होता है क्योंकि भाई कहीं कहीं चला रहे होते हैं। तो ये सबसे अच्छी बात है, जो भी लोग एलिजिबल होंगे भाई इसमें फॉर्म जरूर भरना, ड्राइविंग लाइसेंस जिनके पास होगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया था दस पंद्रह दिन पहले, समझदार बच्चे हैं, हो सकता है उनका लास्ट डेट से पहले ही हैवी ड्राइविंग लाइसेंस बन जाए। जो समझदार नहीं होगा वो तो अब बनवाने की कोशिश करेगा तो मैं भी ना बन पाए। आगे देखोगे तो कट ऑफ डेट क्या है, छब्बीस सात दो हजार तेईस, यानी कि जो भी एक क्राइटेरिया लेंगे, यानी कि जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है तो छब्बीस सात दो हजार तेईस के पहले आपके पास होना चाहिए। जैसे इन्होंने कहा कि सत्ताईस जो आपकी इक्कीस से सत्ताईस एज होनी चाहिए, तो ये छब्बीस जुलाई तक मतलब इक्कीस तक होना चाहिए, या छब्बीस सात दो हजार तेईस तक आप सत्ताईस से आगे नहीं जाने चाहिए, अनरिजर्व की बात कर रहा हूँ। तो इसी तरीके से जो कट इनका मतलब कट ऑफ डेट रहेगा, सारी चीजों को मार्किंग करने का, सारी चीजों को एनालाइज करने का, वो रहेगा छब्बीस सात दो हजार तेईस यहाँ पे रहने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर सारी चीजें की बर्थ जो आपका लिया जाएगा वो मैट्रिकुलेशन के डेट के मतलब टेंथ के लेवल के हिसाब से लिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये सारी चीजें लिखी गई हैं। यहाँ पे लिखा है candidate who wish to considered against reviewed vacancy और seeking age relaxation must submit requested certificate issued by the, मतलब अगर आप एससी का जैसे एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हैं, मान के चलो आपकी एज इकतीस है, आप एज रिलैक्सेशन लेना चाहते हो तो आपके पास एससी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, नहीं तो फिर आप जनरल में काउंट हो जाओगे, फिर बाद में बाहर कर दिए जाओगे, क्योंकि आप जनरल तो इक्कीस से सत्ताईस ही एज लिमिट। ये सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई हैं। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मैंने आपको बता दिया, एस सी एस टी को पांच ईयर का, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर को तीन साल का रिलैक्सेशन यहाँ पे मिलेगा। एक सर्विसमैन को three year after deduction of the military service retired from the actual age. ठीक है, ये आपका ओबीसी के लिए हो जाएगा, फिजिकल हैंडीकैप वगैरह का इसमें शायद वैकेंसी है नहीं, ये सारा कुछ आप देख लेना। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये एक सर्विसमैन का सारा क्राइटेरिया है भाई, जो एक सर्विसमैन वाले रहेंगे वो पढ़ लेंगे। इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का है, ये आप पढ़ लेना, इसमें कुछ नहीं है, सिंपल जो भी आपका स्टेट से या सेंट्रल से जो भी डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट मिलता है वो आपका यहाँ पर वैलिड होगा, आप उसको बनवा लेना। ठीक है, अब देखो यहाँ पर भाई, अब आर्मी की वैकेंसी, आईटीबीपी की वैकेंसी है कहीं ना कहीं, तो यहाँ पर आपका हाइट वगैरह तो मांगेगा। देखो all other state and union territory आपका कितना होना चाहिए, हाइट आपका 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, चेस्ट आपका 80 और एक्सपेंडेड पचासी होना चाहिए। बाकी अदर कैंडिडेट जैसे कि जो गुवाली, कुमाऊनी, गोरखा, डोगरा, ये सारा कुछ जो आप देखते हो, इनकी एक सौ पैंसठ भी होगी तो चलेगी। चेस्ट इनका होना चाहिए अनएक्सपेंडेड अठहत्तर और एक्सपेंडेड कितना होना चाहिए, तिरासी आपका होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए एक सौ बासठ दशमलव पाँच, ठीक है। All candidate, all candidate belonging the scheduled tribe hailing from the north eastern state, यानी कि जो एसटी से हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से हैं, उनकी भी एक सौ साठ होगी तो चल जाएगी। और बाकी ये सारा कुछ यहाँ पे लिखा है, मतलब जो आप पढ़ लेना। वेट आपका प्रोपोर्शन टू हाइट होना चाहिए, ऐसा नहीं बहुत कम है बहुत ज़्यादा, ये आपका होना चाहिए। आई साइट भी इन्होंने यहाँ पे लिखी हुई है। The minimum distance vision hall shall be six by six and six by nine for both eyes without correction is that without wearing spectacles or lenses. The minimum visual standard from the candidate for all category will be as follow. मतलब यहाँ पे भाई देखो आंख भी है, एकदम अच्छा आंख आपका होना चाहिए। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि better eye N six, worse eye N nine, better eye six by six, worse eye six by six, यहाँ पे इन्होंने लिखा है। विजुअल करेक्शन, ठीक है, of any kind in permitted given by glass, ठीक है, और ये सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ है भाई, देख लेना आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगर तो टैटूज वगैरह देखो क्या है। Content a secular country, bring a secular country, the religious sentiments of our countrymen are to be respected and thus tattoos respecting religious symbols or figures and the name as following in Indian Army as to be permitted. Location आपकी क्या होनी चाहिए, tattoo marked on traditional side of the body like inner aspects of forearm but only left forearm, being non slanting limb or dorsal, ये सारा कुछ साइज वगैरह इन्होंने दिया है, टैटू वैटू वगैरह होगा ना भाई, चेक कर लेना, ठीक है। अब देखो क्या है, अप्लाई करने के प्रोसेस इन्होंने दिया है। एग्जामिनेशन फीस आपकी यहाँ पे सौ रुपए है, बहुत ही कम है, तो जितने भी लोग एलिजिबल होंगे भाई अप्लाई करना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं। तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करोगे भाई तो सबसे पहले आपका क्या होगा, फेज वन होगा। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर आप बात करोगे तो सबसे पहले क्या होने वाला है, फेज वन होने वाला है, जिसमें आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीटी और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका होने वाला है। फिजिकल एफिशिएंसी, एफिशिएंसी टेस्ट में क्या होगा, 1.6 किलोमीटर की आपको रनिंग करनी होगी साढ़े सात मिनट में, 11 फीट की लॉन्ग जंप है, साढ़े तीन फीट की हाई जंप है। देन उसके बाद आपका क्या होगा, मेजरमेंट वगैरह होगा। क्या होगा भाई, देन इसके बाद आपका मेजरमेंट होगा कि भाई जो हाइट वगैरह और चेस्ट वगैरह का जो मेजरमेंट है ये होगा। देन इसके बाद क्या होगा, फेज टू। फेज टू आपका क्या है, रिटन एग्जामिनेशन। रिटन एग्जामिनेशन आपका होगा 100 मार्क्स का होगा, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा, टू आवर्स का समय आपको दिया जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर अभी निगेटिव मार्किंग नहीं डिस्कस किया गया है, आगे देखते हैं कि आगे होता है कि नहीं।
ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या है, इस तरीके से आपका पैटर्न रहने वाला है एग्जाम का। इस तरीके से जनरल नॉलेज आपका 10 नंबर का, ठीक है, मैथमेटिक्स का आपका 10 क्वेश्चन 10 नंबर का, हिंदी का 10 क्वेश्चन 10 नंबर का, इंग्लिश का 10 क्वेश्चन 10 नंबर का, ट्रेड रिलेटेड थ्योरी आपका 60 क्वेश्चन 60 नंबर का। इसमें आपको बता दूं मेंटेनेंस के लगभग 15 मार्क्स और 45 मार्क्स आपके ट्रैफिक से रिलेटेड रहते हैं। ठीक है, टोटल आपके 100 मार्क्स का पेपर होने वाला है और 2 घंटे का समय आपको यहाँ पर दिया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे किसी भी तरह का निगेटिव मार्किंग का भाई अभी देखो यहाँ पे इन्होंने नहीं दिया है सारी चीजें, तो मान के चलो यही निगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होगी। देन इसके बाद फेज थ्री में आ जाओगे आप। फेज थ्री में वेरिफिकेशन ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपका आ जाएगा। देन उसके बाद आपका phase four detailed examination, detailed medical examination आपका यहाँ पर हो जाएगा। देखो ठीक है, यहाँ पे प्रैक्टि सॉरी इसके बाद आपका प्रैक्टिकल या स्किल टेस्ट होगा, जहाँ से आपके से वाहन वाहन जो है चलवाया जाएगा। और यहाँ पे क्या होगा, ये आपका स्किल टेस्ट जो होगा क्वालिफाइंग नेचर का होगा। कैसा होगा? क्वालिफाइंग नेचर का। मान के चलिए अगर आपसे 50 नंबर का ये हो रहा है तो आपको 25 प्लस नंबर लाने होंगे इस स्किल टेस्ट को पास करने के लिए, प्रैक्टिकल टेस्ट को पास करने के लिए, जहां पर आपसे ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। ठीक है, vehicle uphill and down hill operations, technique of overtaking कैसे आप कर रहे हो, पास कैसे दे रहे हो, ये सारा कुछ। तो जो हैवी ड्राइवर होगा वही इसको पास कर पाएगा। ठीक है, ये सारा कुछ पाँच पाँच नंबर की चीज़ें हैं और जिसमें से आपको 25 मार्क्स लाना है तो भाई बहुत कठिन नहीं है, आप ला सकते हो, ये आपको ही पता है। ठीक है, ये है। देन उसके बाद मेरिट लिस्ट बनेगी। मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी भैया? मेरिट लिस्ट आपकी बनेगी यहाँ पर basis of marks obtained by the candidate in the written examination. Written examination में जो भी आप मार्क्स लाओगे उसके आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट जो है तैयार की जाएगी और उस मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। देन उसके बाद सिलेक्शन होता है तो भैया डिटेल्ड आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ये सारा कुछ आपका होगा। तो ये है भैया इनका छोटा सा प्रोसेस। ठीक है, अगर कोई चीज देखो मेन चीज होती है क्वालिफिकेशन, आपकी एज है कि नहीं, बाकी चीजें तो यार फॉर्म भरने जाओगे, सर्टिफिकेट आपके पास, अगर आप कोई ओबीसी का लाभ लेना चाहते हो, डब्ल्यूएस का लाभ लेना चाहते हो, एससी एसटी का लाभ लेना तो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। जो ड्राइविंग लाइसेंस उन्होंने कहा है वो आपके फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले आपके पास होना चाहिए। बस सिंपल सा सौ रुपये फीस करो, फॉर्म भर दो और उसके बाद अपनी तैयारी में लग जाओ। ठीक है, थोड़ा सा फिजिकली आपको भी यहाँ पे फिट रहना होगा क्योंकि भाई यहाँ पे दौड़ है, लॉन्ग जंप है, हाई जंप है, ये सारी कुछ जो है आपको निकालनी होगी। थोड़ा सा अगर आप इन सारी चीज़ों के लिए तैयार रहेंगे तो फिर आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है भाई, ऐसे ही ड्राइवर वैकेंसी से जुड़ी हर अपडेट जो बढ़िया अपडेट होती है, अब एक दो वैकेंसी नहीं भाई, एक दो वैकेंसी का कोई मतलब नहीं होता, तो जो अच्छी अपडेट होती है ड्राइवर एग्जाम से रिलेटेड वो मैं आपको इस चैनल पर देता रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। सेशन से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।